नमस्कार दोस्तों, इंडियन रेल मुसाफिर चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज की जो ट्रेन जानकारी है वो है प्रथम स्वतंत्रता संग्राम एक्सप्रेस के बारे में। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर अभी तक आपने मेरा चैनल जो है सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। दोस्तों आज की जो ट्रेन जानकारी है वो है प्रथम स्वतंत्रता संग्राम एक्सप्रेस। ये जो ट्रेन है पश्चिम बंगाल के कोलकाता स्टेशन से उत्तर प्रदेश के झांसी जंक्शन के बीच में हफ्ते में एक दिन चलती है, वीकली ट्रेन है। प्रथम स्वतंत्रता संग्राम एक्सप्रेस का जो ट्रेन नंबर है वो है 11105। ये जो ट्रेन है कोलकाता से झांसी के बीच में हर इतवार को रवाना होती है और 25 घंटे 35 मिनट में अपनी जर्नी जो है कवर करती है। इसके तकरीबन 20 स्टेशन हैं, 1327 किलोमीटर का डिस्टेंस जो है कवर करती है। इसकी एवरेज स्पीड जो है इस रूट पे वो है 52 किलोमीटर पर आवर। ये मेल एक्सप्रेस टाइप की ट्रेन है और आपकी टिकट में जो है सुपर फास्ट चार्ज जो है नहीं जोड़ा जाएगा। और इसमें इसे नॉर्थ सेंट्रल रेलवे डिवीजन जो है ऑपरेट करती है। और अगर इसके कोचेस के बारे में बात करें तो इसमें आईसीएफ के कोचेस दिए गए हैं। इसमें थर्ड एसी स्लीपर क्लास और जनरल क्लास के डिब्बे हैं। अगर इसके टिकट किराए के बारे में बात करें तो मैं जो अभी आपको प्रथम स्वतंत्रता संग्राम एक्सप्रेस का टिकट किराया बताऊंगा वो कोलकाता से झांसी तक का कोचेस वाइज किराया बताऊंगा कि थर्ड एसी स्लीपर क्लास और जनरल क्लास के डिब्बों का कोलकाता से झांसी तक का क्या किराया है। बाकी आप अपडेटेड और सही किराया जो है रेलवे की वेबसाइट या टिकट काउंटर में जाके जरूर कंफर्म कर ले, वहां से आपको सही किराया जो है पता लग जाएगा। अगर हम बात करें प्रथम स्वतंत्रता संग्राम एक्सप्रेस के थर्ड एसी के कोच के किराए के बारे में, जो कि कोलकाता से झांसी तक का मैं आपको बता रहा हूं, जो कि होगा 1530 रुपए, जिसमें 1417 रुपए तो बेस फेयर है, 40 रुपए रिजर्वेशन चार्ज है और जीएसटी चार्ज जो है वो 73 रुपए के करीब है। इसके अलावा इस ट्रेन में स्लीपर क्लास के कोच भी हैं। स्लीपर क्लास के इसमें तकरीबन 4 कोचेस हैं, जिसका कोलकाता से झांसी तक का जो टोटल किराया है वो है 570 रुपए, जिसमें 550 रुपए तो बेस फेयर है, 20 रुपए इसमें रिजर्वेशन चार्ज है और कोई अन्य चार्ज इसमें नहीं जोड़ा जाता और टोटल किराया जो है इसका 570 रुपए है। इसके अलावा इस ट्रेन में जनरल अनरिजर्व डिब्बे भी हैं, जिसका किराया जो है लगभग 330 रुपए के करीब है। इस ट्रेन में जनरल अनरिजर्व डिब्बे जो है 7 से 8 डिब्बे होते हैं। बाकी ये जो मैंने अभी आपको किराया बताया ये प्रथम स्वतंत्रता संग्राम एक्सप्रेस का कोलकाता से झांसी तक का बताया। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और बात करते हैं प्रथम स्वतंत्रता संग्राम एक्सप्रेस के टाइम टेबल के बारे में और जान लेते हैं इसके कौन कौन से स्टेशन आते हैं। दोस्तों ये जो ट्रेन है प्रथम स्वतंत्रता संग्राम एक्सप्रेस कोलकाता से, ये जो ट्रेन है हर इतवार को चलती है और 2 दिसंबर 2007 को इसे स्टार्ट किया गया था। और ये जो ट्रेन है कोलकाता से हर इतवार को सुबह 7:25 पे 1 नंबर प्लेटफॉर्म से रवाना होती है और इसके तकरीबन जो है 20 स्टेशन हैं झांसी जंक्शन उत्तर प्रदेश तक। उसके बाद ये ट्रेन जो है अपने दूसरे स्टेशन बैरकपुर पश्चिम बंगाल में सुबह 7:52 पे पहुंचती है और 7:57 पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 5 मिनट का स्टॉप है। 3 नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है रुकती है और 20 किलोमीटर की यात्रा जो है कोलकाता से बैरकपुर तक कवर कर चुकी होती है। उसके बाद ये ट्रेन जो है अपने तीसरे स्टेशन बर्धमान जंक्शन पश्चिम बंगाल में सुबह 10:03 पे पहुंचती है और 10:08 पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 5 मिनट का स्टॉप है। 2 या 3 नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है रुकती है और यहाँ पर ये ट्रेन जो है 110 किलोमीटर की दूरी जो है यहाँ तक कवर कर चुकी होती है। इसके बाद ये ट्रेन जो है आसनसोल जंक्शन पश्चिम बंगाल में पहुंचती है सुबह 11:35 पे और 11:40 पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 5 मिनट का स्टॉप है। 3 या 4 नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है रुकती है और 217 किलोमीटर की दूरी जो है ये कोलकाता से आसनसोल जंक्शन तक कवर कर चुकी होती है। यहाँ पर यह ट्रेन जो है हर संडे को गुरमुखी सुपरफास्ट एक्सप्रेस के साथ इसकी क्रॉसिंग होती है। इसके बाद ये ट्रेन जो है चितरंजन स्टेशन में पहुंचती है। चितरंजन स्टेशन में ट्रेन जो है दोपहर के 12:03 पे पहुंचती है और 12:05 पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 2 मिनट का स्टॉप है। 3 नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है रुकती है और 241 किलोमीटर की यात्रा जो है यहाँ तक कवर कर चुकी होती है। यहाँ पर यह ट्रेन जो है पश्चिम बंगाल से झारखंड में एंटर करती है। झारखंड के पहले स्टेशन मधुपुर जंक्शन झारखंड में यह दोपहर के 12:44 पे पहुंचती है और 12:46 पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 2 मिनट का स्टॉप है। 2 नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है रुकती है। झांसीडी जंक्शन में ट्रेन जो है दोपहर के 1:11 पे पहुंचती है और 1:13 पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 2 मिनट का स्टॉप है। 2 नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है रुकती है और 327 किलोमीटर के करीब जो है ये कोलकाता से झांसीडी जंक्शन झारखंड तक कवर कर चुकी होती है यात्रा। उसके बाद ये ट्रेन जो है झाझा स्टेशन में पहुंचती है। झाझा स्टेशन में ट्रेन जो है दोपहर के 2:25 पे पहुंचती है और 2:30 पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 5 मिनट का स्टॉप है। 371 किलोमीटर की दूरी जो है यहां तक कवर कर चुकी होती है झाझा तक ये ट्रेन। उसके बाद ये ट्रेन जो है बिहार के दूसरे स्टेशन किऊल जंक्शन में पहुंचती है दोपहर के 3:18 पे और 3:20 पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 2 मिनट का स्टॉप है। 3 नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है रुकती है और यहाँ पर किऊल जंक्शन में ये ट्रेन जो है पटना झाझा मेमू ट्रेन के साथ इसकी क्रॉसिंग होती है। उसके बाद ये ट्रेन जो है अपने 10वें स्टेशन पटना जंक्शन बिहार में शाम के 6:10 पे पहुंचती है और 6:20 पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 10 मिनट का स्टॉप है। 4 नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है रुकती है और 550 किलोमीटर के करीब जो है यात्रा अपनी कवर कर चुकी होती है।
और पटना जंक्शन में यह ट्रेन जो है फतुहा बक्सर मेमू ट्रेन या दानापुर मकोमा मेमू ट्रेन के साथ इसकी क्रॉसिंग होती है। इसके तकरीबन 50 किलोमीटर दूर ये जो ट्रेन है आरा जंक्शन बिहार में पहुंचती है शाम के 7:23 पे और 7:25 पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 2 मिनट का स्टॉप है। 2 नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है रुकती है और 597 किलोमीटर की यात्रा जो है यहाँ तक कवर कर चुकी होती है। और यहाँ पर यह ट्रेन जो है फरक्का एक्सप्रेस जो वाया सुल्तानपुर होकर चलती है उसके साथ इसकी क्रॉसिंग होती है। उसके बाद ये ट्रेन जो है बक्सर स्टेशन में पहुंचती है। बक्सर स्टेशन जो है बिहार का आखिरी स्टेशन है। यहाँ पर प्रथम स्वतंत्रता संग्राम एक्सप्रेस जो है रात के 8:18 पे पहुंचती है और 8:20 पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 2 मिनट का स्टॉप है। 2 नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है रुकती है और 665 किलोमीटर की यात्रा जो है यहां तक कवर कर चुकी होती है ये ट्रेन। इसके बाद ये ट्रेन जो है पंडित दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन या मुगलसराय में रात के 10:56 पे पहुंचती है और 11:06 पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 10 मिनट का स्टॉप है। 8 नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है रुकती है और 760 किलोमीटर के करीब जो है यात्रा अपनी कवर कर चुकी होती है। और पंडित दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन का जो स्टेशन कोड है वो है DDU। इसके बाद ये ट्रेन जो है इलाहाबाद या प्रयागराज जंक्शन में पहुंचती है। इलाहाबाद या प्रयागराज जंक्शन में ट्रेन जो है रात के 1:10 पे पहुंचती है और 1:15 पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 5 मिनट का स्टॉप है। 3 नंबर प्लेटफॉर्म पे आकर ट्रेन जो है रुकती है और 912 किलोमीटर की यात्रा जो है यहाँ तक कवर कर चुकी होती है ये ट्रेन। प्रयागराज जंक्शन में ये ट्रेन जो है पूर्वा एक्सप्रेस जो है पटना होकर चलती है उसके साथ इसकी क्रॉसिंग होती है। प्रयागराज जंक्शन के बाद ये ट्रेन जो है अपने 15वें स्टेशन कानपुर सेंट्रल उत्तर प्रदेश में पहुंचती है सुबह 3:40 पे और 3:45 पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 5 मिनट का स्टॉप है और 3 नंबर प्लेटफॉर्म पे आकर ट्रेन जो है रुकती है। यहाँ पर ये ट्रेन जो है प्रयागराज एक्सप्रेस के साथ इसकी क्रॉसिंग होती है और 1108 किलोमीटर के करीब जो है यात्रा अपनी कवर कर चुकी होती है ये ट्रेन कोलकाता से कानपुर तक। उसके बाद ये ट्रेन जो है उत्तर प्रदेश के पुखराया स्टेशन में पहुंचती है सुबह 5 बजे और 5:02 पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 2 मिनट का स्टॉप है। 1 नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है रुकती है और 1165 किलोमीटर की दूरी जो है यहाँ तक कवर कर चुकी होती है। और यहाँ पर यह ट्रेन जो है पुष्पक एक्सप्रेस के साथ इसकी क्रॉसिंग होती है। उसके बाद ये ट्रेन जो है कल्पी स्टेशन में पहुंचती है। कल्पी उत्तर प्रदेश में ट्रेन जो है शाम सुबह 5:16 पे पहुंचती है और 5:17 पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 1 मिनट का स्टॉप है। कल्पी स्टेशन का जो स्टेशन कोड है वो है KPI और ये ट्रेन का 17वां स्टेशन है। यहाँ पर ये ट्रेन जो है 1 मिनट के लिए रुकती है, 1 नंबर प्लेटफॉर्म पे आकर रुकती है। और कोलकाता से कल्पी की जो दूरी है ये 1180 किलोमीटर के करीब जो है कवर कर चुकी होती है। उसके बाद ये ट्रेन जो है अपने 18वें स्टेशन औराई स्टेशन में पहुंचती है। औराई उत्तर प्रदेश में ट्रेन जो है सुबह 5:55 पे पहुंचती है और 6 बजे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 5 मिनट का स्टॉप है। 2 नंबर प्लेटफॉर्म पे आकर ट्रेन जो है रुकती है और 1212 किलोमीटर के करीब जो है यात्रा अपनी कवर कर चुकी होती है। औराई उत्तर प्रदेश में ट्रेन जो है उत्तर प्रदेश का जो स्टेशन कोड है वो है ORAI। और यहाँ इसके बाद तकरीबन 60 किलोमीटर दूर जो है ये अपने सेकंड लास्ट स्टेशन मोठ उत्तर प्रदेश में पहुंचती है। मोठ उत्तर प्रदेश में ट्रेन जो है सुबह 6:51 पे पहुंचती है और 6:52 पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 1 मिनट का स्टॉप है। 2 नंबर प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेन जो है रुकती है। मोठ स्टेशन का जो स्टेशन कोड है वो है मोठ, MOTH। और यहाँ पर ये ट्रेन जो है कोलकाता से मोठ की दूरी जो है 1274 किलोमीटर के करीब जो है कवर कर चुकी होती है। इसके बाद प्रथम स्वतंत्रता संग्राम एक्सप्रेस जो कोलकाता से झांसी के बीच में चलती है वो अपने आखिरी स्टेशन झांसी जंक्शन उत्तर प्रदेश में सुबह 9 बजे पहुंचती है और 7 नंबर प्लेटफॉर्म पे जाके अपनी यात्रा जो है समाप्त कर लेती है। कोलकाता से झांसी की जो दूरी है तकरीबन 1328 किलोमीटर के करीब जो है ये कवर कर चुकी होती है। दोस्तों इसी के साथ ये ट्रेन की वीडियो जो है समाप्त होती है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक जरूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें ताकि इन्फॉर्मेशन बाकी लोगों तक भी पहुंचती रहे और मेरी बाकी अन्य वीडियोस को भी जरूर देखें और लाइक और शेयर जरूर करें। अगर आप नए हैं या यहाँ तक आपने वीडियो देख ली है तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी है और अपनी फेवरेट ट्रेन के बारे में भी कमेंट करके बताएं कि आपकी फेवरेट ट्रेन कौन सी है। अगर आप नए हैं या अगर अभी तक आपने मेरा चैनल जो है सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लें और साथ में ऑल नोटिफिकेशन बेल ऑन भी कर लें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि आपको सभी लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। धन्यवाद दोस्तों।